हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 14 मार्च और आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे आज के दिन के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली वीडियोज आपसे मिस ना होने पाए। इस वीडियो की पीडीएफ और क्विज पूरी डिटेल के साथ दोस्तों आपको मिल जाएगी एमजेटी ऐप पर। जाइए एमजेटी ऐप इंस्टॉल कीजिए। और अभी दोस्तों लास्ट सिक्स मंथ की ई बुक लॉन्च हुई है, जिसमें सितंबर 2020 से लेकर के फरवरी 2021 तक का छः महीनों का बहुत ही अच्छे से डिटेल Current Affairs दिया गया है और अभी बहुत ही खास ऑफर चल रहा है। आप लोग कूपन कोड अगर M J T twenty enter करते हैं तो आपको ट्वेंटी परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाता है, यानी उनचास रुपये की ये ई बुक सिर्फ उनतालीस रुपये में मिल जा रही है। सिर्फ उनतालीस रुपये में आपको छः महीने का कॉन्टेंट मिल रहा है। बहुत ही खास ऑफर है, सिर्फ लिमिटेड पीरियड के लिए ही है। तो जाइए एमजेटी ऐप इंस्टॉल कीजिए, इस ई बुक का फ़ायदा उठाइए, इस ई बुक को परचेज कीजिए और अपनी पढ़ाई को और ज़्यादा बेस्ट बनाइए। ई बुक को परचेज करने में या कूपन कोड को इंटर करने में अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो होम पेज पर ही दोस्तों वीडियो ट्यूटोरियल के नाम से एक ऑप्शन बना हुआ है, आप लोग उस पर जाकर के क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको सब कुछ बताया गया है कि कैसे आपको परचेज करना है। चलिए बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का मेरा पहला क्वेश्चन था आपसे, द मेकिंग ऑफ आधार नामक पुस्तक किसने लिखी? तो इस पुस्तक को राम सेवक शर्मा जी ने लिखी है। बीबीसी इंडियन स्पोर्ट्स अवार्ड में emerging player of the year का अवार्ड किसे मिला? मनु भाकर को। इन दोनों ही क्वेश्चंस के बारे में काफ़ी लोगों ने कल आंसर किया था। ऐसे ही दोस्तों आप सभी लोग आंसर किया करो, ठीक है, कोशिश किया करो। अगर आपको डिटेल नहीं मालूम है फिर भी आप लोग कमेंट करके आंसर ही कर दिया करो, एटलीस्ट आंसर तो आपको कन्फर्म हो जाएगा। जब आप कमेंट करने जाओगे, कमेंट बॉक्स में जाओगे तो बाकी लोगों के कमेंट पर भी आपका ध्यान जाएगा, तो इससे आपको कुछ नई नई चीज़ें जानने को मिलेंगी। इस वजह से आप लोग कमेंट जरूर किया करो। चलिए बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने आईबीएम के साथ मिलकर S T E M for girls कार्यक्रम शुरू किया? तो दोस्तों अभी हाल ही में उत्तराखंड ने, उत्तराखंड सरकार ने आईबीएम के साथ मिलकर के S T E M for girls नाम का एक कार्यक्रम शुरू किया है। इस कार्यक्रम के बारे में समझिए। सबसे पहले तो एस टी ई एम है क्या? इसका मतलब होता है science, technology, engineering and mathematics. तो S T E M for girls कार्यक्रम का मतलब ये हुआ कि इन क्षेत्रों में यानी साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स के क्षेत्रों में गर्ल्स को कैसे एम्पावर किया जा सके, इन पर कैसे फोकस किया जा सके, बढ़ावा दिया जा सके, तो इस पर आईबीएम वर्क करेगा उत्तराखंड सरकार के साथ। आईबीएम एक कंपनी है दोस्तों, आप सबको पता है, अमेरिकी कंपनी है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन नाम की, और इसने अभी हाल ही में उत्तराखंड के पाँच जिलों में, शुरुआती चरण में अभी पाँच जिले चुने गए हैं, उसके 130 माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में ये शुरू किया जाएगा कार्यक्रम। क्लियर? अब देखिए, इससे दोस्तों अभी शुरुआत में लगभग 25,600 से ज़्यादा छात्र जो होंगे उनको स्किलफुल बनाया जाएगा। अब देखिए आईबीएम के बारे में हम लोग जान लेते हैं पहले, उसके बाद उत्तराखंड के बारे में जानिए। आईबीएम के सीईओ हैं अरविंद कृष्णा जी। आईबीएम का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। इसकी स्थापना हुई थी 1911 में। क्लियर? उत्तराखंड आया है। उत्तराखंड के बारे में हम लोग कुछ स्टैटिक पॉइंट्स जानते हैं और कुछ करंट अफेयर के पॉइंट्स जानते हैं। अभी दोस्तों उत्तराखंड में, उत्तराखंड के रानीखेत में दस्तली टू नाम का अभ्यास हुआ, सैन्य अभ्यास हुआ। किसके किसके बीच में? भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में। ये एक पॉइंट हो गया। उत्तराखंड में मुख्यमंत्री चेंज हो गए हैं दोस्तों। वहाँ के जो मुख्यमंत्री थे त्रिवेंद्र सिंह रावत जी, उन्होंने इस्तीफा दिया और अब तीरथ सिंह रावत जी बन गए नए चीफ मिनिस्टर। अच्छा, मुख्यमंत्री से याद आया, अभी एक दिन के लिए राष्ट्रीय बालिका दिवस पर सृष्टि गोस्वामी को एक दिन के लिए मुख्यमंत्री बनाया गया था उत्तराखंड का, ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए। उत्तराखंड में अभी भारत का पहला फॉरेस्ट हीलिंग सेंटर का उद्घाटन किया गया है। उत्तराखंड में दोस्तों अभी अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव मनाया गया ऋषिकेश में, ठीक है। और उत्तराखंड में अभी हाल ही में दोस्तों घर की पहचान चेलिक नाम का एक योजना भी शुरू किया गया, एक कार्यक्रम भी शुरू किया गया है। क्लियर? अगला देखते हैं। अगला है, हाल ही में कहाँ पर शिवरात्रि हेराथ नामक त्यौहार मनाया गया? तो अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर में दोस्तों शिवरात्रि हेराथ नामक त्यौहार मनाया गया। जब दोस्तों पूरे भारत में, पूरे विश्व में शिवरात्रि मनाई जाती है, महाशिवरात्रि मनाई जाती है, तो वहाँ पर जम्मू कश्मीर में दोस्तों शिवरात्रि को शिवरात्रि हेराथ नाम से जाना जाता है, ठीक है। शिवरात्रि हेराथ त्यौहार कहते हैं वहाँ पर। तो ध्यान रखिएगा, महाशिवरात्रि के दिन ही उसी टाइम पर मनाया जाता है। वहाँ के कश्मीरी जो पंडित होते हैं उनकी द्वारा मनाया जाता है, बटकनाथ पूजा कहा जाता है इसे, ठीक है। तो हेरात के रूप में जाना जाता है जम्मू कश्मीर का शिवरात्रि हेरात त्यौहार। जम्मू कश्मीर आया है, इससे भी रिलेटेड चीज़ें हम लोग रिवाइज करते हैं। जम्मू कश्मीर में अभी हाल ही में दोस्तों सुपर 75 छात्रवृत्ति योजना शुरू की गई है। वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी ने शुरू की है। जम्मू कश्मीर में दोस्तों अभी खेलो इंडिया विंटर गेम्स का जो दूसरा एडिशन हुआ था उसमें सबसे ज़्यादा मेडल जीते थे, ठीक है, सेकंड एडिशन में। कंचोथ उत्सव भी अभी हाल ही में मनाया गया। दुनिया का सबसे ऊंचा ब्रिज जो है चिनाब ब्रिज, ये बन रहा है जम्मू कश्मीर में ही चिनाब नदी पर। अच्छा, अभी एक और जम्मू कश्मीर से पॉइंट आया था गुच्छी मशरूम। गुच्छी मशरूम को दोस्तों जीआई टैग दिया गया है जम्मू कश्मीर के गुच्छी मशरूम को। अगला देखते हैं, भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ संयंत्र कहाँ बनाया गया? तो भारत का ही नहीं बल्कि विश्व का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर संयंत्र, फ्लोटिंग सोलर प्लांट, दोस्तों ये मध्य प्रदेश में बनाया जा रहा है। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में नर्मदा नदी पर ओंकारेश्वर बांध पर ये बनाया जा रहा है। ये विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट होगा। ओके, तो टोटल इसकी कैपेसिटी है, क्षमता है 600 मेगावाट की और इसमें राज्य सरकार, मध्य प्रदेश की जो राज्य सरकार है वो 3000 करोड़ रुपए का निवेश की है। ये कब तक बनकर तैयार हो जाएगा, यानी कब तक एनर्जी प्रोड्यूस करने लगेगा, तो 2022-23 से ये शुरू हो जाएगा अपना काम करना, ठीक है, यानी एनर्जी प्रोवाइड करना, सोलर एनर्जी। तो अब देखिए आया है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश से भी हम लोग रिवीजन करेंगे, कुछ पॉइंट्स जानेंगे। अभी दोस्तों मध्य प्रदेश में सैंतालीसवां खजुराहो नृत्य महोत्सव मनाया गया था। इस बार का खजुराहो नृत्य महोत्सव इसलिए खास था क्योंकि इस बार काफ़ी वर्षों के बाद, 44 वर्षों के बाद खजुराहो मंदिर के अंदर, यानी खजुराहो मंदिर के कैंपस में दोस्तों ये मनाया गया, ये नृत्य महोत्सव मनाया गया। मध्य प्रदेश अभी इसलिए भी चर्चे में आया था क्योंकि वहाँ पर होशंगाबाद जिले का नाम बदल करके नर्मदापुरम करने की घोषणा की गई है। क्या? नर्मदापुरम करने की घोषणा की गई है। और मध्य प्रदेश के चंबल में दोस्तों डकैत संग्रहालय खोला गया है। भारत का पहला डकैत संग्रहालय मध्य प्रदेश के चंबल में खोला गया है। क्लियर? अगला देखते हैं। अगला है, हाल ही में तीसरी स्कॉर्पियन कैटेगरी की पनडुब्बी आईएनएस करंज को कहां पर भारतीय नौसेना में कमीशन किया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों मुंबई में कमीशन किया गया है आईएनएस करंज को। आईएनएस करंज जो है ये तीसरी स्कॉर्पियन कैटेगरी की पनडुब्बी है, यानी सबमरीन है आईएनएस करंज। तो अभी हाल ही में इसे नौसेना डॉकयार्ड मुंबई में कमीशन किया गया है। अब देखिए इसके बारे में हम लोग दोस्तों पूरा डिटेल में आज जानेंगे। हालांकि ये मैं क्वेश्चन बता चुका हूं आपको फरवरी मंथ में ही, लेकिन अब इसे कमीशन किया गया है तो एक बार फिर से ये चर्चे में आया है और इसके बारे में पूरा डिटेल मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए इसको डिज़ाइन किया है फ्रांस के नेवल ग्रुप ने और इसका निर्माण किया है दोस्तों MDSL ने, यानी Mazagon dock ship builders limited ने, मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत, यानी भारत में ये बनाया गया है स्वदेशी रूप से। देखिए दोस्तों ये जितनी भी पनडुब्बियां बन रही हैं ये स्कॉर्पियन कैटेगरी की, ये प्रोजेक्ट 75 का हिस्सा है। किसका हिस्सा है? प्रोजेक्ट 75 का हिस्सा है। और इसके तहत अभी 6 स्कॉर्पियन कैटेगरी की पनडुब्बियां यानी सबमरीन्स बनाई जा रही हैं। अब ये 6 पनडुब्बियों में दो दो पहले ही आ चुकी है, तीसरी ये है आईएनएस करंज। इससे पहले दो कौन कौन सी लॉन्च हो चुकी है? आईएनएस कलवरी दोस्तों जो दिसंबर 2017 में आई थी, और आईएनएस खांदेरी ये दिसंबर 2019 में कमीशन की गई थी। अभी आईएनएस करंज को कमीशन किया गया है। अभी तीन और हैं जो बाकी हैं। तीन में से दो ऐसी हैं जिन पर परीक्षण चल रहा है यानी टेस्टिंग चल रही है, और एक तो अभी बनाया ही जा रहा है। तो परीक्षण किस पर किस पर चल रहा है? आईएनएस वेला पर और आईएनएस वगीर पर। इसमें मई 2019 से टेस्टिंग चल रही है, इसमें नवंबर 2020 से टेस्टिंग चल रही है। मैंने आपको अभी उस दिन बताया था जब डीआरडीओ से क्वेश्चन आया था, जब डीआरडीओ ने air independent propulsion system develop किया था, तभी मैंने आपको बताया था ये पनडुब्बियाँ, इसमें ये चेक किया जाता है कि कौन सी पनडुब्बी, कौन सी सबमरीन कितने ज़्यादा समय तक पानी के अंदर रह सकती है। ओके, तो अभी देखिए ये सितंबर 2019 से पानी के अंदर ही है और इसकी टेस्टिंग चल रही है। देखा जा रहा है सब कुछ कि ये कब तक क्या कैसे वर्क करता है। ओके, और अभी जो है आईएनएस बक्सीर, इस पर चल रहा है काम, ठीक है, इसका अभी निर्माण हो रहा है आईएनएस बक्सीर। तो ये छठी हुई, छठवीं पनडुब्बी हुई। तो ये छः स्कॉर्पियन कैटेगरी की पनडुब्बी है, सबमरीन है, इनका नाम आपको याद रखना है। इसमें तीसरी जो है इसको कमीशन कर लिया गया है। और इससे ही रिलेटेड अभी उस दिन क्वेश्चन आया था कि डीआरडीओ ने air independent propulsion system develop कर लिया है। ये सिस्टम वही है जिससे एक समझ लीजिए एक प्रकार की ऐसी टेक्नोलॉजी है जिससे हमें ये पता लग पाएगा कि हम कितना मैक्सिमम टाइम रख सकते हैं बिना ऊपर आए, ठीक है, पानी की सतह के ऊपर आए, कितने ज़्यादा से ज़्यादा समय तक हम पानी के अंदर रह सकते हैं, रख सकते हैं अपनी पनडुब्बियों को। चलिए अगला देखते हैं। अगला है इन्फेंट्री बटालियन के कप्तान बनने वाले पहले सांसद कौन बने? तो दोस्तों वो बन गए हैं अनुराग ठाकुर। अनुराग ठाकुर दोस्तों ये केंद्रीय मंत्री भी हैं, ये इन्फेंट्री बटालियन के कप्तान अभी हाल में बन गए हैं, ठीक है, और ये बनने वाले पहले सांसद भी बन गए हैं। अनुराग ठाकुर को 124वीं इन्फेंट्री बटालियन टेरिटोरियल आर्मी के कैप्टन पद पर प्रमोट किया गया है। ये हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर से दोस्तों चार बार के बीजेपी से सांसद हैं, ठीक है, बीजेपी पार्टी से ये सांसद हैं हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर से। इससे पहले अनुराग ठाकुर को 2016 में दोस्तों बनाया गया था लेफ्टिनेंट, और किसने बनाया था उस टाइम पर जो हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे जनरल दलबीर सिंह सुहाग, उस उन्होंने इनको नियुक्त किया था, ठीक है, प्रादेशिक सेना में लेफ्टिनेंट की उपाधि दी थी और अब इनको प्रमोट करके कैप्टन की उपाधि मिल गई है केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर को। अच्छा, ये कौन से केंद्रीय मंत्री हैं? तो ये केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री हैं, ध्यान रखिएगा, केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री हैं। हिमाचल प्रदेश के ये दोस्तों हमीरपुर से चार बार के सांसद हैं, तो हिमाचल प्रदेश के बारे में याद रखिएगा, हिमाचल प्रदेश अभी ई कैबिनेट शुरू करने वाला पहला राज्य बना था। अगला देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दस हजार रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी? तो वो बन गए हैं दोस्तों मिताली राज। मिताली राज ये दस हज़ार रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बनी है और ओवरऑल अगर इंटरनेशनल लेवल पर देखा जाए तो ये दूसरी महिला क्रिकेटर बनी है। पहली क्रिकेटर बनी थी, पहली विमेन क्रिकेटर बनी थी कार्लॉट एडवर्ड्स, इंग्लैंड की वो खिलाड़ी हैं, 2016 में वो बनी थी। ओके, तो मिताली राज ने अभी हाल ही में अपना दस हज़ारवां अंतर्राष्ट्रीय रन पूरा किया है दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ जो सीरीज चल रही है उसके तीसरे वनडे मैच में। ओके, मिताली राज दोस्तों अक्सर चर्चे में रहती हैं, ये एकमात्र ऐसी महिला क्रिकेटर हैं जिन्होंने एक से अधिक आईसीसी के ओडीआई वर्ल्ड कप में एज ए कैप्टन हिस्सा लिया है, ठीक है, फाइनल में कप्तानी की है 2005 के आईसीसी वर्ल्ड कप में और 2017 के आईसीसी वर्ल्ड कप में फाइनल मैच में की है इन्होंने कप्तानी, एकमात्र ऐसी महिला क्रिकेटर हैं। अभी उस दिन मैंने आपको बताया था कि मिताली राज दोस्तों सचिन तेंदुलकर के बाद दूसरी सबसे लंबी क्रिकेट कैरियर वाली क्रिकेट खिलाड़ी बन गई हैं, ठीक है, इनका क्रिकेट कैरियर जो है सचिन तेंदुलकर के बाद सबसे ज़्यादा है।
अभी 2019 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में इन्होंने 20 साल पूरा किया था, 20 साल से अधिक ये खेल चुकी हैं। इन्हें 2003 में अर्जुन पुरस्कार भी मिल चुका है। पद्मश्री से भी ये सम्मानित की जा चुकी हैं 2015 में मिताली राज। क्लियर? चलिए, इंडियन वीमेन क्रिकेट टीम की ओडीआई कैप्टन है ये। अगला देखते हैं, हाल ही में केंद्र सरकार ने one nation one ration card प्रणाली को सुविधाजनक बनाने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने दोस्तों मेरा राशन नाम का एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है। किस लिए? One nation one ration card जो प्रणाली है, जो सिस्टम है, उसको और ज़्यादा सुविधाजनक बनाया जा सकेगा, ठीक है, जिससे लोगों को और बेहतर तरीके से लाभ इसका मिल सके। One nation one ration card का क्या मतलब है? इस योजना के तहत दोस्तों अगर कोई व्यक्ति है, अगर उसका, उसके पास राशन कार्ड है तो और वो कहीं और स्टेट में जाकर के रहने लगता है, निवास करने लगता है, तो वहाँ पर भी वो राशन कार्ड वैलिड होगा, यानी उस राशन कार्ड की मदद से वहाँ पर भी वो राशन की दुकान से उचित मूल्य पर ले सकता है राशन। ओके, तो ये है one nation one ration card scheme. तो इसी को और ज़्यादा यूजफुल बनाने के लिए और ज़्यादा बहुत ही ईजी बनाने के लिए मेरा राशन नाम का एक मोबाइल ऐप भी लॉन्च कर दिया गया है। अगला देखते हैं, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने आत्मनिर्भर निवेशक मित्र पोर्टल लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल जी ने, किसने? पीयूष गोयल जी ने आत्मनिर्भर निवेशक मित्र पोर्टल लॉन्च करने की घोषणा की है। एक्चुअली में अभी ये लॉन्च नहीं हुआ है, लॉन्च होगा आगे चल करके 1 मई 2021 तक। तो अभी वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल जी ने इसे लॉन्च करने की घोषणा की है। क्यों लॉन्च किया जा रहा है? ये सूचना प्रसार, हैंड होल्डिंग और घरेलू निवेशकों को और सुविधा देने के लिए लॉन्च किया जा रहा है। अच्छा, पीयूष गोयल जी दोस्तों ये वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं, साथ ही साथ ये भारत के रेल मंत्री भी हैं। ओके, अच्छा, कल और परसों दोस्तों दो वीडियो आई बहुत ही इंपॉर्टेंट, बुक्स एंड ऑथर की और ब्रांड एम्बेसडर की। ये दोनों ही वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो जाइए इसको देख लीजिए, इसकी पीडीएफ भी एप्लीकेशन पर है, आप लोग जाकर के उसे भी डाउनलोड कर लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगला देखते हैं, North India body building competition में मिस्टर नॉर्थ इंडिया कौन बने? तो वो बन गए हैं अधिराज सिंह। अधिराज सिंह जो आपको इमेज में दिख रहे हैं, ये बन गए हैं मिस्टर नॉर्थ इंडिया। अभी हाल ही में North India body building competition आयोजित हुआ, कहाँ पर? पंजाब में। तो इसमें मिस्टर नॉर्थ इंडिया बन गए अधिराज सिंह और नॉर्थ इंडिया मिस बिकनी का खिताब जीता है विधि शर्मा ने। किसने? विधि शर्मा ने। ओके, अगला देखते हैं। अगला है बांग्लादेश की पहली ट्रांसजेंडर न्यूज एंकर कौन बनी? तो वो बन गए हैं दोस्तों तस्नुआ आनंद सिसिर। कौन? तस्नुआ आनंद सिसिर, ये बन गई हैं बांग्लादेश की पहली ट्रांसजेंडर न्यूज एंकर। अभी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर दोस्तों बांग्लादेश ने ट्रांसजेंडर लोगों के लिए, ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए वहाँ की पहली ट्रांसजेंडर न्यूज़ एंकर नियुक्त किया है। किस टीवी पर नियुक्त किया गया है? तो बोईसखी टीवी पर। बोईसखी टीवी, ये टीवी का नाम भी याद रखेंगे, इस चैनल का नाम बोईसखी टीवी पर इनको ऐड किया गया है। ओके, तस्नुआ आनंद सिसिर। ओके, अच्छा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन में ए और बी में आपको दो नाम दिख रहा है, दो इंडियन लेडी का नाम दिख रहा है।
इनके बारे में क्या आपको पता है? आप लोग कमेंट करके बताइए अगर पता हो तो। इस पर मैं आपको वीडियो देने वाला हूँ। भारत में प्रथम महिला कौन कौन थी, किस किस क्षेत्र में थी, इस पर वीडियो आने वाली है बहुत ही जल्द। तो आप लोग कमेंट करके पहले इन दोनों का नाम बताइए। ये दोनों भी भारत में किसी एक पद पर पहली महिला बनी है, ठीक है, इनके बारे में आप बताइए। और जब वीडियो आएगी तो आपको बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस तो मिलेंगे ही। चलिए बस फिलहाल दोस्तों आज के दिन के Current Affairs से क्वेश्चन से बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और दोस्तों अभी जो ऑफर चल रहा है इसका फ़ायदा उठाइए। अभी सिर्फ 39 में आपको मिल रहा है लास्ट सिक्स मंथ का, पिछले छः महीनों का करंट अफेयर फुल डिटेल्स के साथ, चैप्टर वाइज। ऐसी ई बुक आपको कहीं पर भी नहीं मिलने वाली है। तो जाइए डिस्काउंट कोड का फ़ायदा उठाइए। अगर आप में डिस्काउंट कोड का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिए, अपने एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिए, आपको मिल जाएगा ऑप्शन। ओके, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का पहला क्वेश्चन है आपके लिए, भारत और उज्बेकिस्तान के बीच दस्तली टू नाम का अभ्यास कहां पर आयोजित हुआ? अगला, इसरो और नासा के द्वारा मिलकर लॉन्च किए जा रहे रेडार का क्या नाम है? दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दोनों के बारे में आपको जो भी पता हो डिटेल में जरूर आंसर कीजिएगा। इन सभी क्वेश्चंस का दोस्तों वन लाइनर के रूप में आपको पीडीएफ भेजा जाता है हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भी। तो जाइए MJT Education के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, वहां पर भी आप लोग ज्वाइन हो जाइए। वहां पर आपको वन लाइनर के रूप में भी भेज दिया जाएगा और कोई भी हमारी नोटिफिकेशन होती है सबसे पहले आपको टेलीग्राम पर ही नोटिफाई किया जाता है। तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिए। MJT Education के नाम से लिख करके सर्च करेंगे तो मिल जाएगा चैनल। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।